आपना करने वाले प्रथम शासग बपारावल जिन्हें काल भोज के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने सिंधु नदी की पश्चिम की ओर से बढ़ते आक्रमनों को सदियों तक रोके रखा। इन्हीं के वंशज महराना कुम्भा हुए जिन्होंने अपने शासंकाल में 33 किलों का निर्मान करवाया जिन्में विश्व प्रसिद्ध कुम्भल गड़ और चित्तोड गड़ का विजय स्तंब मुख्य है। इसी राजवंच में एक और महा प्रतापी राजा राना सांगा हुए जिनका सामराज अफगानिस्तान तक पहला था। जिनका जीवन चरित्र शारपूर्ण गाथाओं त्याग और बलिदान से भरा है। युद्ध के दौरान उनके शरीब पर असी घाव लगे थे जिन में एक आँख एक हाथ और एक पाउं बुरी तरह से जखनी होते हुए भी स्वाबिमान की रक्षा के लिए युद्ध में वे सदैव तत पर रहे। पराक्रम और बलिदान की इस गाथा में एक नाम पन्ना धाइब ही है जोके गुर्जर जाती की धाइमा थी जिन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे कर राना उदै सिंग की रक्षा की जिनके पुत्र महराना उरताप हुए महराना प्रताप का जन्म पाली जिले के अक्षे राज सोंगरा की पुत्री एवं महराना उदै सिंग की महरानी जैवंत कमर की कोक से विक्रम संवत 1597 में अर्थाद 9 मैं 1540 को पुम्धु गढ़ देंग गुआ बानल्यकाल चित्तोन गढ़ में गुजरा करीब 17 वर्ष की आयू में ही प्रताप का विवाह अजबंदे कमर के साथ हुआ सन 1567 में अक्षे ने जब चित्तोन गढ़ पर आख्रमा किया तो मेवार के प्रमुक सरदारों और सेना नायकों के आग्रह पर महराना उदै सिंग ने चित्तोन गढ़ छोड़ दिया मुगलों के ब्रती उनमें घृणा के भाव चाकृत हो गड़ अपने देश, कुल, गौरव और मात्र भूमी की मर्यादा के लिए प्राण न्योचावर करने वाले योध्धाओं और ललनाओं से प्रताप ने नकेवल सीख ली बलके ये घटना उनके जीवन का आधार बन ग पुर्गम पाहडों में रहने के बाद प्रताप ने गोगुंदा में अपना पड़ाव कायम किया फर्वरी 1572 को महराना उदैसिंग का देहांत हुआ प्रताप की जेश्ठता और योग्यता को ध्यान में रखते हुए सर्दारों ने उनको राजगदी पर आसीन किया होली के दिन उनका गोगुंदा में राज दिलक हुआ उस समय तक लगभग सभी राजाओं ने मुगल समराथ अकबर की अधिन का स्विकार कर ली थी एक मात्र महराना प्रताप ने अपना मस्तक अकबर के आगे नहीं जुकाया अपनी स्वाधीनता और सार्व भौमिकता के अधिकार को सर्वो परिमाना अपने द्रण निश्चय का परिणाम प्रताप अच्छी तरह जानते थे प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तैयारी में जी जान से जुट गए 18 जून 1576 की सुबह हल्दी धाटी और खमनोर के मध एक मैदान में एतिहासिक युद्ध हुआ जो बाद में रक्त तलाई के नाम से जाना गया महराना प्रताप की सेना गोगुंदा से हल्दी घाटी पहुँची जबके सेनापती मान सिंग के नित्रित्व में मुगल सेना ने हल्दी घाटी के ठीक नीचे मैदान में अपना मोचा जमाया मुगल सेना के हरावल दस्ते द्वारा घाटी में घुस बैट करने के प्रयास की प्रतिक्रिया स्वरूद महराना प्रताप की सेना मुगलों पर तूप पड़ी। प्रताप के हरावल सेन्य दलों का नित्रित्वत पठान हाकिम खांसूर कर रहे थे। भीलू राना जो राना पूंजा के नाम से भी जाने जाते हैं। उनके नेत्रित्व में भील आधिवास्में में गुरिला पद्धकी से युद्ध करते हुए मुगलों के चक्के फुडा दिये। देखते ही देखते शाही सेना में खलबली मच गई। रक्ट तलाई, गोरों की डापों, हाथियों की चिंधारों और तलवारों की जंकारों से युण जुटती। चारों तरफ हाहा काग मच गया। युद्ध का घटना क्रम अचानक उस समय बदल गया, जब प्रताप ने अपने घोड़े चेतक को एड़ लगाकर मान सिंग के हाथी पर चड़ा दिया। और उस पर भाले से भरपूर बार किया। मान सिंग हौदे में दुबग गया। हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांक कट गई। इस स्थिती को भाप कर महराना प्रताप के हमशकल सेनापती ज़ालामान ने महराना प्रताप से आग्या लेकर उनका राजमुकुद धरन किया। मुगल सेना जालामान को महाराना प्रताप समझ कर उन पर तूफ पड़ी जालामान शहीद हो गए उधर चेतक ने अपने स्वामी को पाँच किलोमिटर तक तीन टांगों पर ही लेकर एक बरसाती नाले को पार किया उसके बश्चाद उसके प्राण पखेरू उड़ गए इस युद्ध से महाराना प्रताप के मन पर गहरा प्रभाव पड़ा परिणाम स्वरूप उन्होंने मुगलों पर विजय प्राप्त करने तक राजसी ठाट बाट छोड़ने और पत्तों पर भूजन करने का प्रण लिया जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया महाराना प्रताप ने अपना सैन्निबल बढ़ा कर सर्वप्रथम अरावली परवत की घाटियों में बसे दिवेर पर चड़ाई कर विजय प्राप्त की इसके बाद कुम्भल गड़ पर भी विजय प्राप्त की सिर्फ चित तोड़ गड़ को छोड़ कर सारे मेवाण को अपने अधीन कर लिया कालान तर में महाराना ने चावंड में अपनी राजधानी स्थापित की 19 जन्वरी 1597 को राणा प्रताप ने मात्र 57 वर्ष की आयू में इस संसार से प्रयान किया हल्दी घाटी का युद्ध एक साम्प्रदाइक युद्ध ना होकर आत्म सम्मान मात्र भूमी की स्वतंत्रता वस्वाधीन ता का संगर्ष था इसका प्रमान ये है कि जहां पर अक्बर की सेना के सेनापती जैपुर के राजा मानसिंग थे वहीं पर महराना प्रताप की सेना के सेनापती काबुल के हाकिम खांसूर थे महराना प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था जो आत्म सम्मान वदेश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा धधकता रहा और अंत में बुझकर भी उसने देश में ऐसा लाव भर दिया जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा पेरित किया